Hello and welcome to bollywoodwallah. I am Sonup. दोस्तों, Ae Watan Mere Watan नाम का नया हिंदी फिल्म देखा मैंने अमेजॉन प्राइम पर। दोस्तों ठीक ठाक ओके ओके फिल्म लगा मुझे, एवरेज फिल्म लगा। सी बेसिकली उषा मेहता जी जो है हमारे फ्रीडम फाइटर थी वो, तो उनका कहानी है इस फिल्म में। तो I thought उनका जो एक इंस्पायरिंग स्टोरी है वो इंस्पायरिंग स्टोरी को एक इंस्पायरिंग एंड ग्रिपिंग तरीके से डायरेक्टर नरेट नहीं कर पाए इस फिल्म में। So I thought Usha Mehta ji story deserved a better narration. You know when you are putting it into a film, आप उषा मेहता जी का कहानी फिल्म में दिखा रहे हो तो उसको आप नरेट करते वक्त वो इंस्पायरिंग होना चाहिए, थ्रिलिंग होना चाहिए, ग्रिपिंग होना चाहिए, तो ही वो एंगेजिंग लगेगा। ये सारा फैक्टर्स मिसिंग था, सारा एलिमेंट्स मिसिंग था, जिसकी वजह से उतना एंगेज या उतना हुक एंड बुक नहीं कर पाया ये फिल्म मुझे। See basically Usha Mehta ji founder of Congress radio है। कैसे वो उन्होंने रेडियो स्टेशन चलाया छुप छुप के, you know कैसे मैसेजेस ब्रॉडकास्ट करती थी, you know, तो वो कहानी आप अगर पेपर पे रीड करोगे ना आपको काफी इंस्पायरिंग लगेगा यार, लेकिन फिल्म में वो उतना इंस्पिरेशनल तरीके से नरेट नहीं कर पाया यार वो director. But I thought direction could have been much much better is what I thought. कुछ कुछ सीन्स है बीच बीच में, like for instance the way the film begins, ठीक ठाक चल रहा था, ओके ओके चल रहा था। उषा मेहता जी का जो बचपन है कैसे बीता, एंड then वो बड़ी हो गई। Sara Ali Khan plays Usha Mehta in this film. तो जो भी कुछ स्टार्टिंग स्टार्टिंग में दिखा है वो ठीक ठाक ही लगा। फिर बीच में थोड़ा बहुत you know moderate measure of thrill and tension, moderate amount of thrill and tension आप महसूस करोगे जब वो इंजीनियर के पीछे ब्रिटिश लग जाता है उसको पकड़ने के लिए। वहां पे थोड़ा थ्रिल है, थोड़ा टेंशन है। फिर उसके बाद रेडियो स्टेशन चालू करने के बाद रेडियो से मैसेजेस जब ब्रॉडकास्ट करते हैं, कैसे ब्रिटिशर्स वो रेडियो का लोकेशन ढूंढने की कोशिश कर रहा है, तो क्या कुछ इस्तेमाल कर रहा है ब्रिटिशर्स। वहां पे ना मुझे ये वेब सीरीज याद आया, स्पाई, you know, आप देखना आपको भी शायद याद आ जाए। एनीवेज, तो कैसे वो ब्रिटिशर्स रेडियो को लोकेट करने की कोशिश कर रहा है, कौन ये रेडियो के पीछे वगैरह वगैरह, तो वो सब जिस तरह से चल रहा था फिल्म में वो सब थोड़ा थ्रिलिंग, थोड़ा एक्साइटिंग, थोड़ा टेंस मोमेंट्स महसूस करने का मौका मिला। बट then उतना ही था यार, और कुछ ज्यादा था नहीं। फिर आगे जाके ओके ओके बनकर रह गया। क्लाइमैक्स भी ओके ओके लगा मुझे। मतलब I thought, uh, you know, Usha Mehta ji's real life story deserved a better film is what I thought यार। तो ठीक ठाक okay okay average film. Sara Ali Khan यार, let me tell you first of all, Sara Ali Khan Usha Mehta ji जैसे दिखी नहीं स्क्रीन पे। सी, आप जब कोई रियल लाइफ पर्सन प्ले करते हो, you have to look like that person, at least 90% similarity resemblance होना चाहिए ना, फिजिकल रिसेम्बलेंस। तो उनका फेस वगैरह देख के तो ऐसा लगा नहीं कि मैं उषा मेहता जी को देख रहा हूं। अब दूसरा एक्टिंग की अगर मैं बात करूं, Sara Ali Khan ने Sara Ali Khan जैसा ही एक्टिंग किया है। जो उनका एक्टिंग है बाकी सारे फिल्म्स में वही सेम एक्टिंग इसमें भी किया है, कोई nothing new, nothing different so to speak. तो मुझे Sara Ali Khan का एक्टिंग भी एवरेज ही लगा, ठीक ठाक ऑर्डिनरी लगा, ऐसा कुछ आउट ऑफ द बॉक्स या कमाल एक्टिंग नहीं लगा Sara Ali Khan का। बाकी इसमें एक्चुअली सबसे अच्छा परफॉर्मेंस मेरे को बंदे का लगा, जो लापता लेडीज में जो बंदा है स्पर्श श्रीवास्तव, वो इसमें भी है। तो स्पर्श ने बहुत अच्छा एक्टिंग किया, उनका जो एक्टिंग है वो आपको स्पर्श कर जाएगा, ऐसा मैं कह सकता हूं। बाकी Emraan Hashmi as Ram Manohar Lohia ji looked completely out of place. मतलब पता नहीं इमरान हाशमी को कास्ट ही क्यों किया यार, मिस कास्ट लगा इमरान हाशमी। उनका एक्टिंग भी मेरे को मजेदार नहीं लगा इमरान हाशमी का एज राम मनोहर लोहिया। एंड uh, पता नहीं यार, मतलब इमरान हाशमी का स्पेशल अपीयरेंस दिया है उनको क्रेडिट में, बट स्पेशल अपीयरेंस नहीं, सपोर्टिंग एक्टर लग रहे थे इमरान हाशमी यार। So Emraan should be very very careful when it comes to choosing the right roles, even as a special appearance choose those roles which will have maximum impact as a special appearance. Like special appearance का एग्जाम्पल देखना है तो भाई अपना सिम्बा फिल्म में सिंगम का एंट्री देखो या सिंगम का रोल देखो, उसको स्पेशल अपीयरेंस बोलते हैं। क्या इंपैक्ट लाया था अजय देवगन ने सिम्बा में, तो वैसा वाला इंपैक्ट इमरान हाशमी ने नहीं लाया इस फिल्म में। बस not looking like a special appearance वाला role, it looked like a supporting actor वाला रोल। एनीवेज बाकी ठीक ठाक ओके ओके था यार, average one time watch. I am going with two stars. आपको कैसे लगा लिखकर जरूर बताना, and of course like share and subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को, एंड सुपर thanks का ऑप्शन भी है, वो भी आप दे सकते हो। चलिए फॉर the moment, Tata.